फुल्य गनिस जी महराज कीजे, सावर्या सेठ कीजे, खाटू नरेस कीजे, भगत वसल भगवान कीजे. फिर से बुलीगा, राधी, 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 वरेना, अर्थ संगाना, रसाना, चन्द सांपी, मंगिला नमच करता रो, वरंदेवानी विनायको, जै जै श्री राधे, जै जै श्री राधे, जै जै श्री राधे, रदे रदे नर्सी नर्सी मेता जी हां हमारे नानी बाइरो माइरे भी यानि नर्सी का भाद इसमें जो हमारे नर्सी जी हैं अन्भिग नहीं हैं हरिभक्तों में सबसे उपर हैं हमारे नर्सी जी सबसे उपर सबसे प्रिये हैं हमारे ठाकुर जी के नर्सी मेंदा जी नर्सी मेंदा अपने आप में नर्सी मेंदा खानाम बहुत ही खुबसूरत शिर्णी मिलिया जाता है जी हां भगतों की माने तो सबसे खुबसूरत शिर्णी में हमारे ठाकुर जी का नाम आता है जो आपके गुजरात की शहर जूनागर में रहते थे नागर परिवार और जनौं से ही शारेरिक दोईधा सबसे बड़ी बात देखिए जनौं से ही सारे रिक्तुईधा ना नर्सी जी बोल सकते थे और ना ही सुन सकते थे इश्वर का ये अपने आप में बहुत ही बहुत ही एक विचितर इंतिहान था नर्सी मेंता जी के लिए जो बच्चा जनम से गुंगा हो बहरा हो उसकी प्रस्तिती क्या होगी आप स्वेम समझदार है ऐसे ही थे हैं हमारे नर्सी जी छोटे से मा बहुत ही प्रेम से लालन पालन किया करती थी हमारे नर्सी जी का बहुत ही प्रेम से नर्सी जी के माता पिता नर्सी जी को पाल रहे थे लेकिन जो लेखा और जोखा उस कुदरत नहीं लिख दिया है वो थोड़ी मिटे गा शारेरिक दूइधा नर्सी जी को उससे भी बड़ी चीज गाउ में महामारी फैली जब गाउ में महामारी फैली तो नर्सी जी के माता पिता जो नर्सी जी को बहुत प्यार करते थे माता बहुत ख्याल करती थी नर्सी जी का क्यों मीरा बेटा ना बोल सकता है ना सुन सकता है कौन है मेरे नर्सी का और सकते है बच्चा यदि बोलता भी है सुनता भी है तो भी एक मा के सिवा खोन होता है नहीं न वो एक अलग बात है कि बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो सीधा बोल देता है तुमने हमारे लिए किया क्या भूल जाता है जब छोटा सा था न तो वो बोलना नहीं जानता था तो वो माही वो माही थी जो इतने से किसमस्ति थी आज बेटा बड़ा हो गया कहता है तुमने हमारे लिए किया ही क्या है तुम्हें तो कुछ समझ नहीं आता है बोल देते हैं बच्ची बड़ी दूइदा नर्सी जी के लिए कि नर्सी जी ना बोल सकते थे तर सुन सकते थे उपर से माता पिता का खत्म होना अपने आप में और बड़ी दूइदा नर्सी जी बोल पाए ना सुन पाए और माता पिता पहले ही समाप्थ होए महामारी फैली तमाम महामारी में लोगों के मृत्य हो गई उस मृत्य में महामारी में नर्सी जी के भी माता पिता समाप्थ होए जी हाँ, हमारे नर्सी जी के माता पिता समाप्त हो गए, नर्सी मेता अकेली रह गए, इस छोटी सी अवस्था में इतना बड़ा, इतना बड़ा बोध लेकी, कि मावाप खतम हो गए, क्या करते नर्सी मेता, क्या करते, आप ही बताईगा, जिसके माता पिता खतम हो गए, बोल नहीं सुन सकते, सुन नहीं सकते, ऐसे बच्ची के लिए, क्या कहना चाहेंगे आप, क्या बताना चाहेंगे, मेरी बानी को विराम दीजिएगा, अपने आपको, आप सब के सामने, सुधार कर लाने की कोशिस से मेरी, बताईगा, राधे राधे,